बुलेटिन की शुरुआत बड़ी खबर के साथ कर रहे। केजरीवाल की पत्नी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगी। दोपहर बारह बजे का वक्त और प्रेस कॉन्फ्रेंस करती नजर आएंगी sunita kejriwal. बड़ी खबर आपको बता रहे, देखिए केजरीवाल पर जिस तरह से ईडी का शिकंजा कसा है, आप के लगातार नेताओं का, कार्यकर्ताओं का प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। और इसी बीच एक बड़ी खबर आपको बताते चले, केजरीवाल की पत्नी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हुई नजर आएंगी। दोपहर बारह बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे sunita kejriwal. ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं। देखिए, बचाव पक्ष ने गिरफ्तारी को राजनीति से प्रेरित बताया और आप कार्यकर्ताओं का देश भर में प्रदर्शन देखने को मिला है। इसी बीच ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। देखिए, केजरीवाल की पत्नी sunita kejriwal आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हुई नजर आएंगी। ये बड़ी खबर है। दोपहर बारह बजे का वक्त है और प्रेस, प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगी। दोपहर बारह बजे sunita kejriwal प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगी। बड़ी खबर आपको बता रहे, देखिए केजरीवाल छह दिन के रिमांड पर हैं। तीन घंटे मामले में सुनवाई राउज एवेन्यू कोर्ट में चली। अट्ठाईस पेज की दलीलें ईडी ने अदालत के सामने पेश की और चुनाव आयोग के पास विपक्ष पहुंचा है। मुख्यमंत्री arvind kejriwal की गिरफ्तारी के विरोध में कांग्रेस सहित विपक्षी दलों के नेता शुक्रवार को चुनाव आयोग के पास पहुंचे हैं। तो देखिए, लगातार इस पूरे खबर पर डेवलपमेंट लगातार है और पल पल की जो जानकारी है bharat चौबीस आप तक पहुंचा रहा। तो आबकारी घोटाला मामले में शुक्रवार को दोपहर मुख्यमंत्री arvind kejriwal को राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया गया। तीन घंटे इस पूरे मामले में सुनवाई हुई, जहां ईडी ने उनकी दस दिन की हिरासत मांगी। दोनों पक्षों की दलील सुनने के बाद कोर्ट ने केजरीवाल को अट्ठाईस मार्च तक का रिमांड दिया है, यानी कि छह दिन की रिमांड ईडी को केजरीवाल की मिली है। और आज ये बड़ी खबर आपको बता रहे, देखिए इस पूरे मामले में दोपहर बारह बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हुई नजर आएगी sunita kejriwal. हालांकि प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या तमाम बड़ी बातें कहती हैं ये बहुत महत्वपूर्ण होगा, सुनने वाली बात होगी कि क्या वो बातों का जिक्र करती हुई नजर आएगी। आपको ये भी बताते चले कि इस पूरे मामले को लेकर लगातार केजरीवाल पर शिकंजा कस रहा है। देखिए, सुबह अदालत में इस मामले की सुनवाई हुई। करीब शाम पांच बजकर सोलह मिनट पर अदालत ने रिमांड पर अपना फैसला सुरक्षित रख लिया। आठ बजकर सत्ताईस मिनट पर राउज एवेन्यू कोर्ट ने केजरीवाल को रिमांड पर सौंपने का आदेश दिया। और पक्ष और विपक्ष का इस पूरे मामले पर क्या प्रतिक्रिया है, केजरीवाल बनाम ईडी क्या कुछ है वो भी आपको बताएंगे। लेकिन अक्षय हमारे साथ इस खबर पर अधिक अपडेट के साथ जुड़ गए हैं। अक्षय, केजरीवाल की पत्नी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए नजर आएंगी दोपहर बारह बजे, क्या इस पूरे मामले में अपडेट?
देखिए, arvind kejriwal की जिस तरह से ईडी ने गिरफ्तारी की है, उसके बाद निश्चित रूप से अब सभी की नजरें sunita kejriwal पर टिक गई हैं। कल sunita kejriwal ने ट्वीट भी किया था कि आपके मुख्यमंत्री को गिरफ्तार कर लिया गया है और इसके पीछे राजनीतिक साजिश है। अब साफ तौर पर है कि sunita kejriwal किस तरह से अपनी बातें रखती हैं, क्योंकि उनकी तमाम मंत्रियों से और विधायकों से भी कल चर्चा हुई है।
देखना दिलचस्प होगा कि वो किस तरह से अपना रुख अख्तियार करती हैं। लेकिन ये माना जा रहा है कि बीजेपी और ईडी पर वो आक्रामक होंगी, लेकिन साथ ही साथ ये भी एक जरूर चीज होगी कि किस तरह से सरकार चल रही है arvind kejriwal की अनुपस्थिति में, उस पर भी सभी की नजरें रहने वाली है। क्या कुछ sunita kejriwal उस पर कुछ बोलती हैं या नहीं बोलती हैं? क्या arvind kejriwal की अनुपस्थिति में आम आदमी पार्टी sunita kejriwal को बड़ा जिम्मेदारी देने जा रही है? ऐसे चीजों का भी कुछ खुलासा हो सकता है। इसी बीच आम आदमी पार्टी ने तमाम प्रदर्शन करने का भी ऐलान कर दिया है। चौबीस मार्च को सभी जो इंडिया गठबंधन के नेता हैं उनको दिल्ली में प्रोटेस्ट के लिए बुलाया गया है। इसके अलावा छब्बीस मार्च को जिस दिन होली है उस दिन ये कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री आवास का आम आदमी पार्टी घेराव करेगी। तो अब आम आदमी पार्टी और sunita kejriwal की निश्चित रूप से रणनीतियां बदलने लगी हैं। माना जा रहा है कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो तमाम रणनीतियों का खुलासा कर सकती हैं, लेकिन सबसे जो महत्वपूर्ण यही होगा कि वो अपना पक्ष रखेंगी, arvind kejriwal का पक्ष रखेंगी, ऐसी खबरें आ रही हैं। और उसके बाद निश्चित रूप से कल जो फैसला किया गया है उसके बारे में भी चर्चा कर सकती हैं।
बिल्कुल, देखिए बीते दिन से जिस तरह से arvind kejriwal की गिरफ्तारी हुई है उसके बाद से लगातार आम आदमी पार्टी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, अपना स्टैंड क्लियर कर रही है और arvind kejriwal को सपोर्ट कर रही है। लेकिन आज की अगर बात करें, sunita kejriwal प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या तमाम बड़ी बातें करती हैं उसका तो इंतजार होगा, लेकिन क्या समझा जाए, क्या केजरीवाल इस्तीफा दे सकते हैं या फिर एक बड़ी जिम्मेदारी केजरीवाल की पत्नी sunita kejriwal को सौंपी जा सकती है? अक्षय,
देखिए, संभावना ये जताई जा रही है कि राजनीति में सक्रियता अब arvind kejriwal की अनुपस्थिति में sunita के sunita kejriwal बढ़ाती हुई नजर आएंगी। और कल की जो ट्वीट थे उससे वो साफ जाहिर हो गया। ये कहा जा रहा है कि आम आदमी पार्टी के तमाम वरिष्ठ नेताओं ने भी उनसे राय मांगी है, उनसे पूछा है कि किस तरह से आगे बढ़ना चाहिए। और क्योंकि arvind kejriwal के सबसे करीबी रही हैं, वो बेहतर तरीके से समझ सकती हैं। हालांकि करीबी नेताओं में संजय सिंह और मनीष सिसोदिया खुद जेल में हैं। सौरभ भारद्वाज आतिशी ऐसे नेता हैं जो उनके आसपास रहे हैं और उनके करीबी नेताओं में रहे हैं। अब सभी की नजरें टिकी हुई है कि क्या किसी मंत्री को सीएम उम्मीदवार बनाया जाता है या फिर arvind kejriwal वाकई इस्तीफा देंगे, क्योंकि इस्तीफा देना निश्चित रूप से आ, कहा जा रहा है कि जरूरी हो जाएगा, क्योंकि अगर वो जेल भेजे जाते हैं तो वहां से फिर कैसे कैबिनेट की बैठक होगी और कैसे तमाम फैसले लिए जाएंगे।
हम्म
हालांकि एक चीज जरूर है कि अभी अभी जो चीजें हैं, लोकसभा चुनाव चल रहा है तो इसमें बहुत ज्यादा फैसले सरकार नहीं ले सकती है, लेकिन कहीं ना कहीं sunita kejriwal पर टिकी है नजरें।
ठीक है अक्षय, ठीक है, चलिए तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, नजर बनाए रखें।